Hello and welcome to TV KA PATAKA, your one stop destination for all entertainment news. Well दोस्तों, बिग बॉस सीजन 16 से एलिमिनेट हुई टीना दत्ता आखिर क्यों पहुंच चुकी है sumbul के बेस्ट फ्रेंड यानी कि Fahmaan Khan से मिलने। जी हाँ, खबर सामने आई है कि Fahmaan Khan और टीना दत्ता एक दूसरे से लगातार मुलाकात कर रहे हैं। वेल, एक तरफ जहां टीना दत्ता बिग बॉस के घर से निकलने के बाद लगातार इंटरव्यूज दे रही हैं, हमेशा अपनी रील्स डाले जा रही हैं जिसमें वो बता रही हैं पोस्ट बिग बॉस और प्री बिग बॉस कैसा रहा है उनकी पर्सनालिटी में होने वाला बदलाव। तो वहीं अचानक से अब खबर सामने आई है कि टीना दत्ता लगातार Fahmaan Khan से मिल रही हैं और वो उनसे मिलने के लिए उनके सेट पर और उनके ऑफिस पे, उनके घर पे भी जा चुकी हैं। एक तरफ जहां Fahmaan और sumbul के शादी की खबरें उड़ रही हैं कि शायद sumbul जैसे ही घर से बाहर आएंगी sumbul और Fahmaan की शादी होगी, तो वहीं इस बीच क्यों टीना और Fahmaan आपस में मिलने लगे हैं, इस बारे में फैंस जानना चाहते हैं और लगातार कमेंट करके टीना से सवाल कर रहे हैं। कई लोग टीना को ट्रोल भी कर रहे हैं ये कहकर कि तुम अब Fahmaan पर नज़र डाल रही हो, sumbul को Fahmaan पसंद है तो तुम अब Fahmaan और sumbul की दोस्ती तोड़ना चाहती हो। लेकिन दोस्तों, इस खबर के पीछे की सच्चाई कुछ और ही है। आपको बता दें, टीना दत्ता और Fahmaan Khan आप लोगों को बहुत जल्द एक म्यूजिक एल्बम में साथ में नजर आ सकते हैं और इसी के चलते इन दोनों को लगातार एक दूसरे से मिलना पड़ रहा है। ये पूरे तरीके से प्रोफेशनल मीटिंग है। साथ ही साथ टीना हालांकि बिग बॉस के घर के अंदर जैसी भी थी, रियल लाइफ में उससे बहुत ज़्यादा अलग है। इसीलिए Fahmaan और टीना के बीच में अच्छी खासी बॉन्डिंग है और दोस्ती भी। इसी के साथ sumbul Tauqeer Khan को लेकर भी उनको काफ़ी ज़्यादा दुख होता है, इसीलिए Fahmaan से बात करके sumbul के साथ अपने रिश्ते को वो घर के बाहर स्मूथ और सॉर्टेड रखना चाहती हैं। क्या कहेंगे आप, हमें अपने व्यूज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।